सब्सक्राइब करते हैं आज हम लोग जो है वो जावा स्क्रिप्ट में पढ़ने जा रहे हैं किस तरीके से हम पॉप और पुश जो है वो एरे को देखेंगे जावा स्क्रिप्ट के अंदर सो लास्ट लेक्षर में मैंने जो है वो कॉप अप कराया था किस तरीके से सौट और रिवर्स करते हैं सो वीडियो को कटिन्यू से देखते ने क्योंकि मैंने आपसे बहुत दफ़ा ये बात करेंगे जब हम ट्रांस स्क्रिप्ट ब्लॉक्चैन में शुरू करेंगे तो उसके अगरे आपने चनल को सब्सक्राइब करें वीडियो को लाइक करना चनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा सो स्टार्ट करते हैं सबसे पहली चीज मेरे पास अल्रेडी प्रीवर्स लेक्षर के तुरू एक वारीबल एरे बनी वी है और इसी एरे को हम आगे पॉप एं पुश के अंदर इसको यूज कर सकते हैं सबसे पहले वैरीबल मेरे पास एक्स था एक्स के साथ मैंने डिक्लेयर करी सबसे पहले पॉप करते हैं मैथट को और close कर दिया अब ये pop method करती है जैसे ही मैं इस pop method को apply करूंगी और इसको call method के जरी call कराऊंगी तो you can see easily कि pop method ने क्या किया banana, oranges, apple last की value आपकी delete करने के लिए pop method use होता है ठीके जी और अगर आपने push method use करना है तो push method क्या करेगा यो भी check कर लेते हैं x के साथ मैंने push method को utilize किया करने के बाद then close और अब मैं document.write के statement को दुबारा से copy करूंगी copy करने के बाद paste कर दूंगी लेकिन याद रखी का push के अंदर आपको value देनी पड़ेगी empty push के अंदर कोई भी value add नहीं होगी यहाँ पर मैं pineapple दे देती हूँ like that देने के बाद अब जब मैं इसको run कराऊंगी banana orange apple and pine तो याद रखीगा pop value क्या करती है last से delete करती है और push value last में ही कोई भी variable या error add करती है ठीके जी I hope lecture clear हो गया होगा वीडियो पसंदा तो वीडियो को like करना चैनल को subscribe करना मत भूलिएगा बिलते हैं एक और exciting tutorial के साथ जब तक Allah आफेज